वो मंथली कॉन्ट्रैक्ट पे फ़ोन लेते हैं होता आपको इनिशियल डिपॉजिट सौ या डेढ़ सौ, दो सौ पाउंड आप दे। अस्सलाम वालेकुम, it's Mudasar Khan, welcome back to a new video. So आज इस वीडियो का टॉपिक ये है कि इंटरनेशनल स्टूडेंट जब यूके स्टडी के लिए आता है तो उसके मंथली एक्सपेंस कितने होते हैं। इसमें पाँच छः तरह के एक्सपेंसेस होते हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। अकोमोडेशन एक्सपेंसेस होता है और ग्रॉसरी एक्सपेंस होता है और ट्रैवलिंग एक्सपेंस होता है आप लोगों का, और जो उसके बाद एक और होता है अगर आप लोगों ने यूके में रहते हुए अपने नाम पे कोई मोबाइल कॉन्ट्रैक्ट पे लिया हुआ है किसी कंपनी से वो होता है, या कोई सिम प्लान अगर लिया हुआ है वो ऐड होता है। सो, चलिए सबसे पहले हम वेदर की बात कर लेते हैं। वेदर बहुत अच्छा हो चुका है, डेढ़ हफ्ते बाद आज धूप निकली है। सो, मैंने सोचा इस पार्क में आज आके वीडियो बनाई जाए। इस पार्क का नाम है शेल्डन कंट्री पार्क। ये बड़ा अच्छा बड़ा अच्छा पार्क है, ये बिल्कुल मेरे घर के पास है। मज़े की बात तो जब मैं यूके आया था ना, मेरे पास जॉब नहीं थी, जब स्टार्ट स्ट्रगलिंग टाइम होता है हर किसी का। सो, जब मैं यहाँ पे आया था ना तो अपना मैं क्वालिटी टाइम मुझे यहाँ पे स्पेंड किया करता हूँ। तो चलिए अभी अकोमोडेशन में बात कर लेते हैं। सबसे पहले यूके में दो तरह की अकोमोडेशन होती है, एक होती है प्राइवेट अकोमोडेशन होती है, एक होती है स्टूडेंट अकोमोडेशन। तो स्टूडेंट अकोमोडेशन की पहले बात कर लेते हैं। स्टूडेंट अकोमोडेशन थोड़ी सी प्राइवेट अकोमोडेशन से एक्सपेंसिव होती है। उसमें आप लोगों का प्राइवेट रूम होता है, अलग रूम होता है और टॉयलेट अटैच होता है, और उसमें जो किचन होता है वो पाँच छः स्टूडेंट मिलकर भी यूज़ कर लेते हैं और अगर सेपरेट भी होता है। और इसमें डिफरेंट फैसिलिटी होती है, वो देते हैं आपको इंटरनेट भी दे देते हैं, वाईफाई भी मिल जाता है और आपको इलेक्ट्रिसिटी गैस का बिल इसी के अंदर होता है। 400 से 500 के बीच में आपको स्टूडेंट अकोमोडेशन मिल जाती है। सो अब ये बात कर लेते हैं प्राइवेट अकोमोडेशन। प्राइवेट अकोमोडेशन वो होती है जो यहाँ के लोकल नेटिव लोग होते हैं, वो अपने रूम रेंट आउट्स कर देते हैं। वो कुछ लोग मेरे कुछ जानने वाले हैं, वो 180 में भी रह रहे हैं, 220 में, 230, 250 ऑन एन एवरेज आप देख लें तो आप लोगों को 250 से थ्री थ्री हंड्रेड के बिटवीन में प्राइवेट अकोमोडेशन मिल जाएगा। लेकिन इसके अंदर कुछ जो होम ऑनर्स होते हैं, प्रॉपर्टी के जो ऑनर होते हैं, वो आपको कहते हैं कि गैस इलेक्ट्रिसिटी बिल इसी के बीच में इंक्लूड है और ये आप लोगों से सेपरेट भी लेते हैं, डिपेंड ऑन the बात कर लेते हैं ग्रॉसरी के ऊपर कि यूके में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स का ग्रॉसरी पे कितना एक्सपेंस आता है।
यार अभी हम बात
यार इसमें भी दो बातें आ जाती हैं, आप बाहर से खा रहे हो या मंथली आप घर पर लाकर खुद बना रहे हो। सो अगर बाहर की बात की जाए, यहाँ पे जो सबसे बेस्ट है, जो जो मोमन स्टूडेंट्स होते हैं, वो मैं भी कभी कभार वहाँ चल जाता हूँ, यूके फ्राइड चिकन है, उसकी डील्स बड़ी अच्छी होती हैं, थ्री पाउंड या फोर पाउंड में आपको एक अच्छी डील मिल जाती है, ठीक है। और लाइक अगर सुबह का खाएंगे, दोपहर का खाएंगे, शाम का खाएंगे तो आपके लग जाएंगे कोई फिफ्टीन पाउंड लग जाएंगे। सो आप इसको आगे मल्टीप्लाई कर लें मंथली तो आपको आ, आ, निकल आएगा कैलकुलेशन कितना एक्सपेंस होगा। और अगर आप मंथली आप लोग घर पर लेके आते हैं, वो मोर देन हंड्रेड पाउंड से ज़्यादा नहीं आता। दबा के खाएं, चिकन, मीट, आटा, दालें जो भी आप लेके आएंगे हंड्रेड पाउंड से ऊपर नहीं जाएगा। सो मैं यही कहूँगा, आपको रिकमेंड करूँगा आप मंथली लेके आएँ, वो ज़्यादा बेस्ट होता है, ठीक है। और एक्सपेंस भी ज़्यादा नहीं होता, हेल्दी खाएँ, अच्छा खाएँ। सो जी अभी हम बात कर लेते हैं मंथली यहाँ पे जो स्टूडेंट्स होते हैं, हमारी तरह जो लोग होते हैं, वो मंथली कॉन्ट्रैक्ट पे फ़ोन लेते हैं या कैश पे ले लेते हैं। जो मैंने फ़ोन लिया ना, क्योंकि मैंने Videos अपलोड करनी होती हैं, मेरी वीडियो क्वालिटी बिल्कुल यार बुरी थी, तो मैंने ना कैश पे ले लिया, ठीक है। आप कॉन्ट्रैक्ट पे भी ले सकते हैं, इतना मुश्किल नहीं होता। आपको इनिशियल डिपॉजिट सौ या डेढ़ सौ दो सौ पाउंड आप दे दें तो आपको फ़ोन दे देते हैं। सो उसका मंथली आप लोगों को फोर्टी टू नाइन्टी पाउंड आपको रफली बता रहा हूँ मैं, डिपेंड ऑन लाइक आप कौन सा प्लान ले रहे हैं, क्योंकि कंपनी आपको साथ सिम भी देती है, सिम भी साथ लेना ज़रूरी होती है कि कॉन्ट्रैक्ट पर अगर आप फ़ोन ले रहे हैं, ठीक है। जो मैं सिम का दे रहा हूँ, मेरी सिम है ओ टू, मैं उसका दे रहा हूँ twenty to twenty four pound, I think twenty twenty two pound में दे रहा हूँ उसका मंथली। सो और अगर आप लोग कॉन्ट्रैक्ट पे फ़ोन लेते हैं उसका आपका फोर्टी टू फिफ्टी आपके अकाउंट से मंथली डिडक्ट हो जाता है, ठीक है। सो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप लोग कैश पे ले लें, कॉन्ट्रैक्ट पे ना लें। मैं अपनी मैं प्रेडिक्शन दे रहा हूँ, लाइक बेहतर होता है अगर कैश पे ले लें, वो सारा कॉन्ट्रैक्ट पे कभी कभार नहीं होते पैसे, बंदे की जॉब का मामला होता है। सो इस तरह बंदे की क्रेडिट हिस्ट्री ख़राब हो जाती है। सो मैं कंपनीज बता देता हूँ कौन सी कंपनी से फ़ोन देती हैं। इस तरह ओ टू हो गई है, थ्री हो गई है, वोडाफोन हो गई है, स्काई मोबाइल्स हो गया है, ठीक है। सबसे बेस्ट कंपनी है मैं बताता हूँ, ओ टू है, थ्री है और वोडाफोन है, ठीक है। और मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है सिम का, मैंने सिर्फ सिम ली हुई है उन लोगों से, ट्वेंटी फोर पाउंड में उनका पे करता हूँ, वो है लाइक ओ टू की सिम है, अनलिमिटेड डाटा है और अनलिमिटेड कॉल इन यूके, ठीक है। और अगर मैंने पाकिस्तान कॉल करनी हो तो इसके लिए मैं लाइका लाइका की सिम यूज़ करता हूँ। मैं लाइक पाँच पाउंड का लाइका का कार्ड ले लेता हूँ, सो मुझे बीस पैनी की ना बीस पेंस की एक मिनट पड़ती है कॉल। लैंडलाइन पर कॉल करनी होती है, फ़ोन पर मैं कर लेता हूँ डायरेक्ट कॉल, मुझे इतनी एक्सपेंसिव नहीं पड़ती। सो यहाँ पे और भी तरह की सिम्स है, जिस तरह गिव कैफ हो गई है, लाइका हो गई है, ये लोकल सिम्स होती हैं, इसमें आप खुद भी रिचार्ज कर सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं अभी हम ट्रैवलिंग एक्सपेंस एक स्टूडेंट का यहाँ पे यूके में कितना होता है। इसमें भी ना दो तीन तरह की चीज़ें आ जाती हैं। अगर आप लोग डेली फ्रिक्वेंटली सफ़र करना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप मंथली बस पास ले लें, ठीक है। वो बन जाता है स्टूडेंट का forty to forty five pound के अंदर बन जाता है। लेकिन उसमें आप लोगों ने कोशिश करनी कि आपके पास ना आपका स्टूडेंट कार्ड हो, कभी भी चेक कर सकते हैं, कोई आ सकता है। लेकिन अभी तक मेरे होते हुए लाइक मैं तो सफ़र किया, अभी तक कोई बस में कभी चेक नहीं हुई, लेकिन बुरे टाइम का पता नहीं है, कभी भी कोई आ सकता है। और हाँ, इसमें एक और चीज़ भी होती है, अगर आप मंथली सफ़र नहीं करना चाहते तो इसमें एक और चीज़ होती है कि आप मंथ डेली डे सेवर ले सकते हैं। वो चार पाउंड का होता है, कार्ड आप एक बार टैप कर सकते हैं और जब दूसरी बार जब सफ़र करेंगे तो दूसरी बार भी टैप करना पड़ेगा। I think चार पाउंड आपके लगेंगे। इसमें एक और चीज़ होती है, वो होता है सिंगल डे सेवर। अगर आप लोगों ने एक बार ट्रैवल करना है, सो आप लोग एक बार टैप, बेस्ट कंपनी बताए तो मैं ओ टू का यूज़ कर रहा हूँ इंटरनेट, मुझे आज तक किस तरह का मसला नहीं हुआ इसके अंदर। ओ टू अच्छी कंपनी है, वोडाफोन अच्छी है, थ्री, तो इनमें से आप कोई भी कॉन्ट्रैक्ट ले सकते हैं। सो एंड पे हम बात कर लेते हैं यूके में एक स्टूडेंट मंथली कितना कमा लेता है। अगर वो एन आई पे काम करता है तो 800 पाउंड से 1000 पाउंड तक वो इजीली कमा सकता है। आप बेहतर समझते हैं यार, यहाँ पे ना इलीगल वेज भी होते हैं, लीगल वेज भी होते हैं, आप समझदार हैं। सो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप एन आई पे काम करें, इसमें आप लोगों को बहुत से बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है, और आप इजीली फीस भी निकाल सकते हैं। सो अगर बात की जाए मिनिमम एक स्टूडेंट का एक्सपेंस कितना होता है, फोर हंड्रेड से लेके फाइव हंड्रेड पाउंड तक होता है। और हाँ, अगर कोई एडिशनल चीज़ में ऐड की जाए, कोई बंदा शूज़ ले ले, जैकेट ले ले, कोई लाइक कपड़े ले ले, तो वो एक्स्ट्रा हो जाते हैं। सो मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि स्टार्ट के मंथ्स में ना थोड़ा सा हाथ हल्का रख के बाद में जब आप यहाँ पे प्रॉपर सेट हो जाए तो आप लोग जो मर्ज़ी करें वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। सो खैर आज की वीडियो का एंड हम ये भी करते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।